दोस्तों, कहते हैं कि ज़िंदगी एक कमज़ोर डोर की तरह होती है, जो कब टूट जाए कुछ भी पता नहीं होता है। ये कमज़ोर डोर दोस्तों और कुछ नहीं है, हमारी साँसें हैं, क्योंकि जब तक हमारी सांस चल रही है तभी तक हम ज़िंदा हैं और जिस दिन ये साँसें रुक गईं उस दिन सारा खेल ख़त्म। हमारे फेफड़े दोस्तों एक दिन में करीब बाईस हज़ार बार सांस लेते हैं और कंटिन्यूस मूवमेंट का जो कारण है, जिस वजह से हमारे फेफड़े इतनी मेहनत करते रहते हैं, वो ये कि वो सांस के ज़रिए आपके अंदर ऑक्सीजन भेज सके। लेकिन अगर आप कोई स्मोकर हैं या अगर आप किसी ऐसी जगह पर रहते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा Pollution है, तो ऐसे में सांस के साथ आप सिर्फ ऑक्सीजन ही नहीं लेते हैं, बहुत सारी ऐसी जहरीली गैसेस भी लेते हैं जो कि आपके फेफड़ों को कमज़ोर बनाती हैं और आपके अंदर दिल से संबंधित और सांस से संबंधित बहुत सारी बीमारियां पैदा कर सकती हैं। दोस्तों, अगर आपके फेफड़े बीमार पड़ते हैं, कमज़ोर होते हैं, तो उसका असर सिर्फ और सिर्फ आपके फेफड़ों तक ही सीमित नहीं रहता है, इसका असर आपके पूरे के पूरे शरीर पर पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी बहुत ही बढ़िया होम रेमेडीज़ के बारे में बताने वाला हूं जो कि आपके फेफड़ों को साफ करके उनको मजबूत बनाने का काम करती हैं और आपकी ओवरऑल हेल्थ को इम्प्रूव करके एनर्जी लेवल्स को बढ़ाने का काम करती हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Healthy Hamesha। दोस्तों, वीडियो में आगे मैं जहां पर भी आपके सामने स्मोकिंग का जिक्र करूंगा वहां मेरी मुराद सिर्फ और सिर्फ स्मोकर से नहीं होगी। मैं वहां पर उन सभी लोगों को भी मुखातिब करूंगा जो कि Pollution में रहते हैं, क्योंकि Pollution और स्मोकिंग से आपके lungs पे करीब करीब सेम ही तरह के इफ़ेक्ट्स आते हैं। दोस्तों, जब आप लंबे समय तक स्मोकिंग करते हैं तो उसकी वजह से उसका असर सिर्फ और सिर्फ आपके फेफड़ों तक सीमित नहीं रहता है, इसका असर आपके स्किन पर भी पड़ता है, आपके बालों पर भी पड़ता है, आपके दिमाग पर भी पड़ता है और आपके दिल पर भी पड़ता है। एक सिगरेट जलाने से करीब चार हज़ार तरह के अलग-अलग केमिकल्स पैदा होते हैं। इन चार हज़ार केमिकल्स में से चार सौ केमिकल्स ऐसे होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा जहरीले होते हैं, जानलेवा होते हैं, और करीब तैंतालीस केमिकल्स ऐसे होते हैं जो कि कार्सिनोजेनिक होते हैं, यानी आपके अंदर कैंसर पैदा कर सकते हैं। दोस्तों, इस तरह का धुआं अगर आप ज़्यादा लंबे समय तक इन्हेल करते रहते हैं तो उसकी वजह से ये धीरे-धीरे आपकी lungs के अंदर जमा होता रहता है। एक टाइम वो आता है जब ये आपके lungs के अंदर से निकल के आपके ब्लड के अंदर चला जाता है और उसके बाद पूरे शरीर के अंदर जाके जमा होना शुरू हो जाता है। जो टॉक्सिन्स होते हैं वो आपके पूरे शरीर में फैल जाते हैं। इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने lungs को समय रहते और टाइम टू टाइम डिटॉक्स करते रहें, जिससे कि ये साफ़ होते रहें, ये केमिकल्स और टॉक्सिन्स जो आपके lungs में जमा हो गए हैं वो बाहर निकलते रहें और आपके lungs सही तरीके से काम करते रहें और बाकी जो सिस्टम्स आपकी बॉडी के हैं उनके अंदर भी इसके साइड इफ़ेक्ट्स ना दिखाई दें। दोस्तों, lungs को डिटॉक्स करने के लिए आज मैं आपको दो अलग-अलग नुस्खे बताऊंगा। इन दोनों नुस्खे में से आप कोई भी एक नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो आप दोनों को एक साथ में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कोई भी नुस्खा आप इस्तेमाल करें दोस्तों, सबसे पहली कोशिश आपकी होनी चाहिए कारण का निवारण करने की, यानी जिस कारण से आपके lungs के अंदर टॉक्सिन्स आ रहे हैं उस कारण को आप ख़त्म करें। अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आपको स्मोकिंग छोड़ देनी चाहिए। अगर आप एकदम से स्मोकिंग नहीं छोड़ सकते हैं तो आप पहले स्मोकिंग को आधा कर दीजिए और उसके बाद धीरे-धीरे स्मोकिंग को क्विट करने की कोशिश करिए। दोस्तों, अगर आपने कभी स्मोकिंग क्विट करी है तो अपना जवाब नीचे हाँ या ना में हमें ज़रूर लिख के दीजिए, और अगर आप क्विट कर पाए तो उसके लिए आपने क्या-क्या किया वो भी हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए, ताकि जो बाकी व्यूअर्स इस वीडियो को देख रहे हैं वो भी आपकी इन चीज़ों से कुछ नया सीख सकें और मोटिवेट हो सकें स्मोकिंग को छोड़ने के लिए। इसके साथ साथ अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। दोस्तों, अब बात करते हैं lungs को डिटॉक्स करने के लिए पहले नुस्खे के बारे में। दोस्तों, पहला नुस्खा जो आपको मैं आज बताने वाला हूँ वो बेसिकली एक सप्लीमेंट है जिसका नाम है Pure Nutrition Lung Detox. ये एक बहुत ही बढ़िया पावरफुल सप्लीमेंट है जिसके अंदर आपको बहुत सारी ऐसी हर्ब्स मिलती हैं और विटामिन्स मिलते हैं जो कि आपके lungs को साफ़ करके उनको मजबूत बनाने का काम करते हैं। इसको अगर आप रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपके lungs के अंदर मौजूद जो टॉक्सिन्स हैं वो lungs से बाहर निकलने शुरू हो जाते हैं, आपकी लंग कैपेसिटी बढ़ती है, आपका जो लंग फंक्शन है वो इम्प्रूव होता है, आपके लंग के अंदर से कंजेशन कम होता है और आपके lungs के अंदर जो इम्यूनिटी है वो भी इंक्रीज़ होती है, जिसकी वजह से lungs से रिलेटेड बीमारियां आपके अंदर पैदा होने का ख़तरा कम हो जाता है। इसके फार्मूला में वैसे तो बहुत सारी हर्ब्स को इस्तेमाल किया गया है, लेकिन अगर मेन मेन की हम बात करें तो इसके अंदर आपको वसाका लीव्स एक्सट्रैक्ट मिलता है, इसमें आपको जिंजर एक्सट्रैक्ट मिलता है यानी अदरक का एक्सट्रैक्ट मिलता है, इसके अंदर आपको इलायची का एक्सट्रैक्ट मिलता है और इसके अंदर आपको लिकोराइस यानी कि मुलेठी का एक्सट्रैक्ट भी मिल जाता है। और ये सभी चीज़ें जो हैं आपके lungs के अंदर जो बारीक नलियाँ होती हैं, सांस की जो बारीक वाली नालियाँ होती हैं जिनके अंदर जाकर म्यूकस यानी जो बलगम होता है वो जम जाता है, उस म्यूकस को बेसिकली पिघला के वहाँ से बाहर निकालने का काम करती हैं। आपके lungs के अंदर जमा टार को साफ़ करने का काम करती हैं, आपकी lungs की जो नालियाँ होती हैं, ब्रोंकाई होते हैं, उनको खोलने का काम करती हैं, जिससे सांस लेने में आपको आसानी होती है, आपके सीने में जकड़न कम हो जाती है, एलर्जीज़ को कम करती हैं आपके lungs में। और इसके साथ साथ क्योंकि इसके अंदर विटामिन सी भी है तो विटामिन सी आपकी इम्यूनिटी को भी एनहांस करता है, जिससे आप जो है मौसम बदलते समय जो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स आपको हो जाती हैं कई बार, वो आपके अंदर होने का चांस कम हो जाता है। तो आप कह सकते हैं कि ओवरऑल आपके lungs के लिए एक बहुत ही बढ़िया सप्लीमेंट है जिसको आप रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मदद से आप स्मोकिंग की वजह से होने वाले जो साइड इफ़ेक्ट्स आपके lungs पे आते हैं उनको भी कम कर सकते हैं, अपने lungs को डिटॉक्सीफाई भी कर सकते हैं और Pollution का जो निगेटिव इफ़ेक्ट आपके lungs के ऊपर आता है उसको भी किसी हद तक कम कर सकते हैं। इसको आप रेगुलरली तीन महीना कम से कम ज़रूर यूज़ कीजिए, तभी आपको सही मायनों में अपने lungs की हेल्थ के अंदर जो चेंज है वो देखने को मिलेगा। इसके सिर्फ दो कैप्सूल आपको दिन में लेने होते हैं। एक कैप्सूल आप ले लीजिए सुबह नाश्ता करने के बाद और एक कैप्सूल आप ले लीजिए रात को खाना खाने के बाद।
इसको अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं या इसके बारे में फर्दर और ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में आपको सभी लिंक्स मिल जाएंगे, तो वहाँ से क्लिक करके इसको आप डायरेक्टली ऑर्डर भी कर सकते हैं और इसके बारे में और ज़्यादा रिसर्च भी कर सकते हैं। दूसरा नुस्खा जो आपको मैं बताने वाला हूँ, ये बेसिकली आपको खुद ही कुछ जड़ी बूटियों की मदद से घर पे अपने आप तैयार करना पड़ेगा। इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको छः चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। पहली चीज़ है अदरक का रस, दूसरी चीज़ है नींबू का रस, तीसरी चीज़ है शहद, चौथी चीज़ है दालचीनी का पाउडर, पांचवी चीज़ है मुलेठी का पाउडर और छठी चीज़ है काइन पेपर पाउडर। दोस्तों, बाकी सभी चीज़ें आप जानते होंगे, शायद काइन पेपर के बारे में आप नहीं जानते होंगे और मे बी कमेंट में पूछेंगे कि ये क्या चीज़ होती है। तो काइन पेपर बेसिकली एक तरह की लाल मिर्च का पाउडर होता है। जो लाल मिर्च हम लोग घर में खाते हैं, लाल मिर्च पाउडर, वो अलग होता है और काइन पेपर का पाउडर अलग होता है। काइन पेपर बेसिकली एक अलग तरह की लाल मिर्च से बनता है जो कि थोड़ी मोटी होती है साइज़ में, एक अलग वैरायटी होती है। तो आप मेक श्योर करें कि आप घर वाली लाल मिर्च का पाउडर नहीं डालें, आप काइन पेपर का ही पाउडर डालें। काइन पेपर का पाउडर आपको ऑनलाइन आराम से मिल जाएगा या किसी भी अच्छे ग्रोसरी स्टोर में भी ये मिलता है, तो उसको आप परचेस करके उसी को इस्तेमाल करें, लाल मिर्च का पाउडर आप इस्तेमाल ना करें। तो अब जान लेते हैं कि इसको कैसे आपको तैयार करना है नुस्खे को। दोस्तों, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको एक ग्लास पानी लेना है और इसको अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। जब अच्छे से ये पानी आपका बॉईल हो जाए तो आप इसको एक ग्लास के अंदर डाल लीजिए और इसके अंदर आपको डालिए एक चम्मच अदरक का रस, एक चम्मच नींबू का रस, आधा चम्मच दालचीनी का पाउडर, दो चम्मच शहद, एक चौथाई चम्मच काइन पेपर का पाउडर और एक चम्मच मुलेठी का पाउडर। इन सभी चीज़ों को डाल के आप अच्छे से मिला लीजिए और पाँच दस मिनट के लिए इसको ढक के आप रख दीजिए। इस ड्रिंक को आपको रात को सोते समय इस्तेमाल करना है चाय की तरह, यानी गरम-गरम ही इसको आपको इस्तेमाल करना है। सिप टू सिप आप इसको पीजिए और आप देखेंगे कि इसको इस्तेमाल करने के चंद दिनों के अंदर ही आपके lungs के अंदर जमा जो बलगम है, जो आपकी सांस लेने में तकलीफ़ है या जो टॉक्सिन्स आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं lungs के अंदर, वो सब के सब धीरे-धीरे साफ़ होने शुरू हो जाएंगे और आपको अपनी बॉडी के अंदर एनर्जी भी इम्प्रूव होती हुई दिखेगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए ताकि सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए, इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.